Best strategy in equity share market. I am very sure आप सबने भी कभी ना कभी इसके बारे में जरूर सोचा होगा। रियलिटी में बात करें तो कोई सी भी स्ट्रैटेजी अच्छी या बुरी नहीं होती। equity share market में सारी की सारी स्ट्रैटेजी काम करती है। आपको यह देखना पड़ेगा कौन सी एक ऐसी स्ट्रैटेजी जो आपको बेस्ट सूट करती है, जो आपकी सूटेबिलिटी के अकॉर्डिंग अच्छी है, उससे ही फॉलो करना जरूरी हो जाता है। चाहे आप एक शेयर में एक ट्रेड लेके 100% के रिटर्न्स तक पहुंचे या फिर आप 10 ट्रेड्स ले और एंड में पहुंचे 10-10% रिटर्न करते हुए 100% तक, एंड गोल सेम होने वाला है। स्ट्रैटेजी सारी की सारी काम करती है, आपको बेस्ट सूटेड स्ट्रैटेजी पे फोकस करना जरूरी होता है। इस एक इंपॉर्टेंट लर्निंग के साथ मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C S, C F P, L L B. इससे पहले कि हम आज का वीडियो स्टार्ट करें, कई बार कमेंट्स में फेक काफी सारे ऐसे लोग हैं जो नकली Invest Aaj For Kal के नाम से आपको कमेंट करने की कोशिश करते हैं। जितने भी फेक कमेंट्स होते हैं वो सबसे पहले हाईलाइटेड नहीं होते और Youtube की तरफ से वेरीफाइड टिक मार्क भी नहीं होता। आप इधर चेकआउट कर सकते हैं, फेक कमेंट से बच के रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं अनंत का फंडा का पहला पार्ट, जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 0.44% पॉजिटिव, 52,500 के ऊपर की क्लोजिंग। निफ्टी 0.40% पॉजिटिव, 15,700 के ऊपर की एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग हम बोल सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात करें तो 0.91% पॉजिटिव। आज के दिन जो निफ्टी में मूवमेंट आया था, लीड किया था बैंक निफ्टी ने। अगर मिड कैप इंडेक्स की बात करें तो 0.79% पॉजिटिव रहा। एडवांस डिक्लाइन रेशियो काफी स्ट्रॉन्ग है, 1100 के आसपास शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट 700 के आसपास शेयर डिक्लाइन हुए। एक अच्छा एडवांस डिक्लाइन रेशियो हम इसे बोल सकते हैं। सेक्टर्स में लीड किया पीएसयू बैंक्स ने, रियलिटी, एनर्जी, पीएससी और मेटल्स ने अच्छा बाउंस किया, प्राइवेट बैंक्स भी ठीक रहे। जो सेक्टर्स आज के दिन कमजोर थे वो थे ऑटो, आईटी, कंजम्पशन, एफएमसीजी के साथ साथ फार्मा। ऑटो काफी दिन हो गए इसको कमजोर होते हुए, काफी सारे इंपॉर्टेंट ऑटो के स्टॉक्स आज के दिन इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन के पास आ रहे हैं, तो यहां पे भी आने वाले दिनों में हमें बाउंस मिल सकता है। जिस समय में वीडियो बना रहे हैं उस समय यूएस फ्यूचर्स पॉजिटिव हो गए, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। Twitter पे आप सभी को बताया था कि यूएस फ्यूचर्स के ढाई दिन आज के दिन पूरे हो रहे हैं, तो वापस से बाउंस आने की एक्सपेक्टेशंस हो सकती है। मॉर्निंग में ना यूएस फ्यूचर्स नेगेटिव थे, पर जैसे ही ढाई दिन पूरे हुए यहां पे भी बाउंस हमें दिख गया। विक्स की बात करें तो 15.06 पे काफी कंफर्टेबल है। निफ्टी की बात करें तो ओपनिंग हुई थी 15,525 की, ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स गैप डाउन हुआ था और पूरे दिन मार्केट ने अपनी नाक की सीध में ऊपर की जर्नी पूरी की है। हाई बना है 15,765 का और क्लोजिंग हुई है 15,746 पे, मतलब अपने हाई के पास क्लोजिंग हुई है, एवरेज ट्रेडेड प्राइस के पास क्लोजिंग हुई है, जो मार्केट के लिए पॉजिटिव हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, जिसका नाम है F I Is and D I Is action. F I S की तरफ से 1200 करोड़ के आसपास की सेल, डी आई एस की तरफ से 100 करोड़ के आसपास की परचेस, नेट में 1100 करोड़ की सेल हुई है, थोड़ी सी ज्यादा सेल है, रेगुलरली इसको ट्रैक करना जरूरी हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी।
सबसे पहली व्यूअर क्वेरी आ रही है, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। एक ऐसे इन्वेस्टर है जिन्होंने equity mutual fund में ईएलएसएस के लिए इन्वेस्ट किया था तीन साल पहले। तीन साल लॉक इन पीरियड खत्म हो चुका है, तो क्या यहाँ पे हमें रिडम्पशन करना चाहिए? देखिए, अगर आपको अपने पैसे की रिक्वायरमेंट है, आपको लोन पे करना है, या फिर आपने इन्वेस्टमेंट ही सिर्फ और सिर्फ टैक्स बचाने के लिए किया था और सिर्फ और सिर्फ तीन साल के लिए किया था, हंड्रेड परसेंट आपको रिडीम करना चाहिए। पर अगर आपका गोल है एक ऐसा जो पांच साल, सात साल, दस साल दूर है, पैसे को हाथ लगाने की भी जरूरत नहीं है, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कि हमारी टीम आपको mutual funds में हेल्प करे, सारे के सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स और साथ ही साथ helpline नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि अनंत, इस साल मीनिंगफुल करेक्शन आने की एक्सपेक्टेशंस है, तो क्या हमें सारा का सारा पैसा रिडीम करके गोल्ड और सिल्वर में चले जाना चाहिए या फिर ओवरवेट हो जाना चाहिए? दो क्वेश्चन है, दोनों को सेपरेटली डील करते हैं। सबसे पहले मीनिंगफुल करेक्शन की बात हमने फरवरी के आसपास करी थी कि इस साल कभी भी हमें मीनिंगफुल करेक्शन मिल सकता है, specially towards the second half. मिलेगा नहीं मिलेगा वो मार्केट डिसाइड करेगा। ये हिस्ट्री बोलती है कि हमें ऐसी अच्छी रैली के बाद एक मीनिंगफुल करेक्शन नेक्स्ट ईयर में मिल जाता है, पर जब तक वो मीनिंगफुल करेक्शन की स्टार्टिंग ना हो, जनरल मार्केट ट्रेंड में उसके कुछ साइन ना दिखे, अननेसेसरी हमें प्रीएम्प्ट करते हुए कुछ काम करना बैकफायर हो जाता है। As far as gold and silver is concern, मेरे हिसाब से अगर मेरे पोर्टफोलियो का पांच से दस परसेंट गोल्ड और सिल्वर में एलोकेटेड है, एज सच कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही एक अच्छे इंपॉर्टेंट लेवल्स पे, स्पेशली अगर गोल्ड 45,000 के नीचे की एंट्री मिले और सिल्वर 65,000 के आसपास की एंट्री मिले तो काफी अच्छा हो जाता है। This is purely for investing purpose, मैं ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा, पर जिस लेवल पे अब धीरे-धीरे गोल्ड जा रहा है काफी अट्रैक्टिव लेवल्स पे जाता जा रहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। अगर अभी तक आपका डीमैट नहीं तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पे जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन membership भी कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी मेंबर है, कल रात का कल शाम का मेंबर्स ओनली वीडियो चेकआउट नहीं किया तो एक बार जाके चेकआउट कीजिए, आपको आने वाला है बहुत ज्यादा मजा। जैसे आपकी और हमारी एक्सपेक्टेशंस थी टचवुड, वैसा ही कुछ हमने मार्केट में होता हुआ देखा है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्टॉक जो हम टिकर टेप ऐप पे चेकआउट करेंगे, इसका नाम है डिक्सॉन। आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। इसको आज डिस्कस करने का कारण है सिर्फ एक, जब ये 3800 के आसपास था, आप सभी को ओपनली भी बताया था कि यहाँ पे इसे मीडियम टर्म पर्सपेक्टिव के लिए ध्यान में रखा जा सकता है। रफली डेढ़ महीना भी नहीं हुआ, आप देख सकते हैं किस तरीके से इसने ब्रेकआउट दिया। अब ऑब्वियसली इसमें ट्रेलिंग करना जरूरी है, पर एक अच्छे लेवल पे मीडियम टर्म शेयर को बाय किया तो थोड़ा बहुत पेशेंस रखना भी जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर जो इमीडिएट रडार पे, नाम है बालकृष्णा इंडस्ट्री। कभी भी ये 2250 के लेवल को क्रॉस करे तो 2270 से लेकर 2290 के लेवल तक पहुंच सकता है, इसके ऊपर रडार हो सकती है। लास्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक होने वाला एक ऐसा स्टॉक जिसको 3000 पे डिस्कस किया था, 3100 पे डिस्कस किया था, 3200 पे डिस्कस किया था और आज वापस से मैं उसे कवर कर रहा हूं। नाम है डीमार्ट, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। अगर कल की भी बात करें, अगर ये शेयर 3315 को क्रॉस करे तो 3340 के लेवल तक बड़े ही आराम से पहुंच सकता है और इवन 3370 की भी जर्नी इसकी स्टार्ट हो जाएगी।
मेरे लिए पर्सनली बात करें तो ये मीडियम टर्म पर्सपेक्टिव का शेयर है। उसका एक और मेजर कारण है, देखिए चार्ट्स पे टेक्निकली तो ब्रेकआउट आ ही रहा है, फंडामेंटली शेयर साउंड है, उसी के साथ साथ इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 2 लाख करोड़ से ऊपर का हो गया और अभी तक इस शेयर में आपको फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड करने का ऑप्शन नहीं है। मतलब आने वाले समय में बहुत ही जल्दी हो सकता है कि ये भी शेयर आपको एफ एन ओ में मिल जाए, चांसेस बहुत ज्यादा है। इसके लिए भी ये वापस से इंपॉर्टेंट रडार वाला शेयर हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है general market trend. Number of volume distribution days का काउंट 3 है, general market trend up trend में है। अगर प्रॉफिट बुकिंग करनी है उसका जोन अभी थोड़ा सा दूर है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। सबसे पहले कॉल का highest open interest 16,000, second highest open interest 15,800 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,900 पे। रेजिस्टेंस मेजर होने वाला है 15,900 का। सपोर्ट की बात करें तो पुट का highest open interest 15,000, second highest open interest 15,500 और थर्ड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 15,600 पे। मेजर सपोर्ट 15,500 का ही है। आज भी 15,500 के पास से परफेक्ट बाउंस आया, जैसा हमारी फ्राइडे को एक्सपेक्टेशंस भी थी। पुट कॉल रेशियो की बात करें तो 1.23 के आसपास है, काफी कंफर्टेबल है। अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो उसने अपने रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस किया है, सपोर्ट 34,000 का होने वाला है। रेजिस्टेंस अगर छोटे मोटे की बात करें तो 35,200 का मिलने वाला है। अब कल के मार्केट की बात करें तो मार्केट में देखिए थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी होना इज बट ऑब्वियस, बट हमें उससे फ्रेंडशिप करनी ही पड़ेगी अगर हम इस रैली को प्रॉपरली यूज करना चाहते हैं तो। कल का दिन एज सच अभी तक स्मूथ रहने की एक्सपेक्टेशंस है। अगर किसी को प्रॉफिट बुकिंग करनी है तो 15,850 के ऊपर का वो लेवल होता है जहां पे अगर अल्ट्रा शॉर्ट टर्म पोजीशन में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुक करा जाए तो एज सच कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। अगर अभी तक आपने secret of money making batch को कंसिडर नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ऑलरेडी 60% के ऊपर का बैच फिल हो चुका है, आप चाहो तो नेक्स्ट बैच में एनरोल कर सकते हैं। Happy investing and I will see you very soon.